नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना होमियोपेथिक क्लिनिक केश प्रोग्राम में आपका फिर से स्वागत है साथियों आप के मन में एक सवाल उट रहोगा कि डग साब अब होमियोपेथिक दवा नहीं बता रहे हैं और अन्य तरह के वीडियो डाल रहें ऐसा साथियों हम इसलिए कर रहे हैं कि इसकी समय वक्त को जरूरत है आज जब ऐसी महमारियां वाइरस की इंफेक्शन फैल रहे हैं तो हमें अपने बाड़ी को फिट रखना बहुत जरूरी है और इसके लिए हमको जहां से भी जो भी रिसोर्स मिले जो भी संसादन मिले जो भी नालेज मिले हमें उसे एडाप्ट करना चाहिए तो यही कारण है शायद कि हम इधर दवाओं के वीडियो कम डाल के आपको वो चीजें बता रहे हैं जो आपको जण के लिए त्यार रहना है जो अब आने वाला वक्त है बिमारियों का वक्त है तमाम वाइर्स हमला करेंगे और तमाम इसमें casualities होंगी तो हमको उसके लिए सजग रहना है और इसलिए मैं आपके सामने थोड़ा आपने हुमियोपथी से अलग हट के वीडियो लारह हूँ क्योंकि हम भी पढ़ाई कर रहे हैं जब हम जो पढ़ाई कर रहे हैं वो नौलिज हम आपके साथ शियर कर रहे हैं तो साथियों, आज का ये वीडियो आपको detoxification, शरीर को pure करने के लिए, body, mind and soul, तीनों चीजों को purity लाने के लिए, balance करने के लिए, हर आपके मन में जो सवाल उट रहा होगा, हर संभाविश सवाल का जवाब देगा बहुती रोचक वीडियो है साथियों, और हम आपसे कहेंगे कि इस वीडियो को देखें, वीडियो का मकसर साथियों ये है, इस वीडियो में ये बताया गया है कि detoxification आपके लिए क्यों जरूरी है, आप इसको कैसे करें, किन परिस्तितियों में करें और कप करें, तो ये एक आ विशेश कर हमारी इवापीडी के लिए है, वो इवापीडी जो आज खाने से पहले वक्त नहीं देख रही, जब जो जहां दोस्तों, साथियों, परिवार, घर, बाहर, महले, गली, सडक में जो भी खाने को मिलना है, वो खाने में इंटरस्टेट है, तो आपको यह वीडि से 99% तो बचे रहे, बहुत कम संभाव ना हो कि आपको मर्ज हो, मर्ज तो किसी को भी हो सकता है, लेकिन जो उसकी probability होती है, वहाँ आपके शरीर में बहुत कम हो जानी चाहिए, यह इस वीडियो का मकसद है, चलते साथ यह सफर पे आपको बताते हैं, आपके मन में संभाव इक तोर पे detoxification को शरीर के लिए उठ रहे सारे सवालों के जवाब देने के प्रयास है यह, साथियों, यह समस्या कहां से शुरू होती है, पहले इसे बात कर लेते हैं, पहले क्या होता था, आप इस बात से हमारे एकनालिश करेंगे, तिफाक रखेंगे, अग्री करेंगे, क आपके फोन पे एप हैं, आपके गली-गली दुकाने सजी हैं, महले-महले, सडक-सडक दुकाने सजी हैं, आप कहीं मॉल भी जाते हैं, तो आप कोई समान खरीदे ना खरीदे, लेकिन आप खाते पीते जरूर हैं, पीते नहीं, खाते जरूर हैं, पीते भी हैं, मतलब पोल तो इंसान असी मीत और पेखा रहा है और यही आपकी समस्या की शुरुवात है आपको साथियों अपने शरीर को बेहतर स्थिती में लाने के लिए आयरुवेदा के तीन कंसेट को समझना पड़ेगा यह बहुत पुराना 5000 साल पुराना विजडम है और अगर हम इसका इस्तमाल अपने भले के लिए ना करें तो आप भी समझ सकते हैं आपके लिए क्या शब्द है अपने लिए मन में तो हमको इसको इस्तमाल करना है पहला कंसेट है साथियों वात, पित और कफ और दूसरा कंसेट है अगनी, आम और ओजस वात, पित और कफ आपके बॉड़ी का जो एनरजी फ्लोज होते हैं उसका बेस होता है जैसे कि वात होता है वात के व्यक्तियों का डाइजेशन नॉर्मल होता है थोड़ा स्मूध होता है यहां रिप्रेजेंट करता है इस्पेस और एयर को थोड़ा पढ़ियेगा इसके बारे में और यहां रिप्रेजेंट करता है आपके मुव्मेंट को तो इसका जो पेसेंट होता है या इसको जिसको बात के कांस्टिटिशन होता है उसका digestion जो है वहाँ नॉर्मल होता है दूसरा आता है पित के व्यक्ति क्योंकि ये फार एंड वाटर इस एनर्जी को गवर्ण करता है तो इसका digestion बहुत जल्दी हो जाता है तो अगर आपके बॉटी में बहुत जल्दी के digestion हुआ जा रहा है तो आप पित के पेसिट हो सकते हैं फूट का अब्जॉर्शन भी प्रापर नहीं हो रहा है और डाइजिशन अन डाइजिस्टेट फूट ही अब्जर्ब करना पड़ता है तो आप जो है पित का मरीज़ के और दूर तीसरा होता है कफ यानि की स्लो डाइ जो होता है तो यह तीन कॉंस्टिटूशन जो आपको थोड़ा सा गूगल करके समझने पड़ेंगे अगर आपको वास्तर में अपने को सही तरफ ले जाना है इन तीनों का विशह ही यह है आपका कोई भी डाइजिशन को ठीक करने में सातियों कि आपके बाडी में एक अग इस्टेट फूड अमा को यहां डाइजेस्ट करती है डिजॉल करती फिनिश करती है जब आपकी अगनी कम होती है बाडी में आपके डाइस्टिव सिस्टम में तो आपका टॉक्सिंस जादा बाडी में घंटा होते हैं जिससे कि आपका जो ओजस होता है इन्मिटी होती है कम हो जाती है और आप अपने को स्लगिश मैसूस करते हैं और आज आप देख रहे हैं तमाम वारेस के इंफेक्शन उनीक हो रहे हैं जिनकी इमुनिटी कम है तो विशय हम लोग का यह है डिटॉक्सिफाई करने का कि हमको अपनी अगनी को रेगुलेट करना है उसको इंक्रीज करना है अमा को रिडियूस करना है यानि टॉक्सिंस को रिडियूस करना है और ओजस को बढ़ाना यानि इमुनिटी को बढ़ाना यही तीन विशय हैं आप कि अब सात्यों विस्टाय आता है कि हम लोग को बाड़ी के डिटॉक्सिफिकेशन में किस तरफ जाना है दो इस्तेतिया है आपके सामने एक है आप लाइट डिटॉक्सिफिकेशन कर लें यानि कि आप अपने खाने में कटवती करके उसको सयमित कर लें शुगर्स फास्टनर उनिया पास है लेकिन इपने बाड़ी को डिटॉक्सितर है आप जिस तरहां भी अपने बॉड्डी को डिटॉक्स करें। आपको उसके बाद फिर उन चीजों को अपने खाने में शामिल नहीं करना है फर्स कीजिए अभी वीडियो देखकर आप में जोश चड़ा आप खुब खाने लगे ये वीडियो देखकर आपको जोश चड़ा और आप ने खाना बंद कर दिया फास्टिंग पे आगए अब बहुत डिसिप्लिन कर लिया तीन दिन बाद क्या हुआ साफ आपको वापस जो है आपने उसके दुगनी गती से खा लिया तो यहां आपके शरीर को ज़्यादा नुक्सान करेगा मैं आपको एक्जैम्पल देता हूँ एक ग्लास है ग्लास में मिट्टी का पानी भरा हुआ है उसमें आपने थोड़ी सी रेट डाली वो रेट आपको नहीं दिखेगी लेकिन जब आप उसमें और पानी डालते जाते हैं तो देरे मट बह जाती है, मिट्टी बह जाती है, फिर आप जब रेद डालेगे, तो रेद आपको पानी में दिखेगी, यानि कि water अब आपका उस रेद के लिए ज़ादा sensitive हो गया है, Similarly is our digestive system वैसे ही हमारा digestive system है एक बार toxins आपने निकाल दिये लेकिन अगर आपने वो toxins दोबारा लिये तो वो आपके लिए ज़्यादा घातक होगा तो अगर detoxify आपको करना है तो उसको जोस में करिए लेकिन होस में करिए और आराम से करिए एक कहवत है वो हम लोगोंने खरगोस वाली कहानी सुनी है Slow and steady wins the race कच्छुआ जीर गया खरगोस हार गया तो आप आराम से करें कोई जल्दी नहीं है एक महीने में आप अपने को पदला हुआ पाएंगे अगर आपने अपने खाने में सयम रखिया एक आपके पास बड़ा अच्छा तरीका है अपने बाड़ी को डीटॉक्स करने का और वहाँ इंटर्मिटेंट फास्टिंग आप इसके बारे में बहुत कुछ सुन रहे होंगे हमने सद्गुरुई जी का एक वीडियो देखा था तो हमें इंस्पायर हुए और यह हमने अपने तिंचरिया में फालो करना शुरू कर दिया पुद्रत कहती है कि आप स्वें डीटॉक्सिफाई कर सकते हैं यहां जो बार-बार खाने की आदत है यहां छोड़नी पड़ेगी आप एक लंच ले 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 ब्रिक्फस्ट कोसिज करे ले जब आप लंच लेते हैं और लंच माली के आपने नौ बजे-दस बजे लिया आप काम पे चले गए फिर आपने आके साथ बजे खाना खाया बीच में यह फास्टिंग हो गई आपकी आपका बड़ी इस दिजे डिटॉक्स हो रहा है साथ बजे के बाद फिर आपने रात में कुछ नहीं खाया या स्मैक्स हो गएरा कुछ नहीं सुभा जो है साथ आट बजे फिर आपने नाश्टा करा यानि ब्रेक्फास्ट करा यानि अपने फास्ट को वरत को तोड़ा जो रात भर का वरत है वो आपने तोड़ा फलका फुलका आपने नाश्टा करा फलों के साथ है जैसे भी स्प्राउट्स के साथ और फिर आपने बाद में लंच करा तो यहां जो पीरिड्स होगी लेकिन थोड़ी देर में यहां खत्म हो जाएगी तो आप इंटर्मिटेंट फास्टिंग कर सकते हैं बहुत अच्छा उपाए बिना कष्ट के बिना इसका बहुत सोर मचाए अपना काम सहलता और सहिस्टा से करने का यहां कारगर उपाए है एक चीज सातियों आप अपने दिन जर्या में और सामिल करिए अपने डेली रोटीन में और सामिल करिए वो है गुन्मुना पानी पीना गुन्मुना पानी आपके बॉड़ी की सारी वेस्ट को खतम करता है वो एनरजाइज हो चुका होता है बात को समझने के लिए आप एक बात सोच सकते हैं अपने घर में बरतन खाने के होते हैं गी तेल उसमें लगा होता है जब आप उसे नार्मल पानी से दोते हैं तो वो उत्ते साफ नहीं होंगे लेकिन जब आप जब आप उसको गरम पानी से दोएंगे तो वो जादा साफ हो जाएंगे दो आप जो है वहाँ खुर्मुना पानी पीना शुरू कर दीजिए और मैं यहाँ पर जिक्र करना चाहूंगा मानिय बगवती सिंगी का यह समाजवादी पार्टी उत्रपदेश की जो एक पड़ी पार्टी सत्ताधारी पार्टी वी रही है वो चोरानवे साल उमर के हैं बगवान उनको और लंबी उमर देवाद भी गुर्मुना पानी पीते हैं क्योंकि जब भी मेरे क्लिनिक आते हैं मैं सिश्टा चार में उनके सामने ठंडे पानी की बुतर रखता हूं इस लरी की तो उनका ट्राइवर एक थर्मत लेकर आता है जि पहली बात यह साती हो है बजार में जो रिफाइंड आ रहा है आज हम लोग ढूंते डबल रिफाइंड ट्रिपल रिफाइंड इस तरह की बस्तूओं को ढूंते हैं आपको यह समझना पड़ेगा कि उन बस्तूओं से उन खाद पजारतों से नेचुरल इस्टर को डेमेज कर दिया गया है तो आप इन बिदेशी कंपनियों के चक्तर में ना पड़ें कोसिज करें कुछ चीजें एक्सेप्शन हो सकती है जिसमें रिफाइंड बेतर हो लेकिन जाधा तर चीजें आपके लिए नुकसान दें तो कोसिज करें रिफाइंड फूट को कम लें उसके बा पास्तर में आपको भूख लगे थोड़ी देर भूख को परदास कें तस पंदार मिट फिर खाएं उस वक्त आपकी जटा रगनी है जो आपके पेट की डाइजिस्टिफ फायर है वहां बहुत इगनाइट हो चुकी होगी और आप जो खाएंगे बहुत डाइजिस्ट होग इन बातों का आप ध्यान रखें इन सब बातों को अब आप मैं चाहूंगा कि मेरी इच्छा है कि आप लोग मेरे सुक्षिन तक हैं मेरा वीडियो देख रहें कहीं न कहीं आप मुझे मानते होंगे तभी मेरा वीडियो देख रहें आप इस सारी इंफॉर्मेशन को अब ए तो हम जो इसा खाएंगे वैसा हमारा दिमाग चलेगा तो यह कुछ बात थी टीटॉक्सिफिकेशन को लेके यह मुझे चिंता थी आपके विशह में कि बिमारियों के दौर में आपका मिहनत का पैसा कहीं पानी की तरह पहना जाए अभी भी वक्ते आप सजग हो जाएए आप ठीक हो जाएंगे मन में आपके कोई query हो साथियों तो आप हमारे WhatsApp नंबर पे अपनी query भेज सकते हैं या YouTube notification में query लिख सकते हैं कुछिश करेंगे आपकी बात का सही जवाब देबाएं साथियों बहुत मिनत लगती है कोई भी वीडियो बनाने में उसकी editing processing करने में तो अगर आपको या वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like करिएगा share करिएगा अपने channel को आपने subscribe कराओगा अने साथियों से subscribe कराईगा और bell icon को click करके सबसे पहले हमारा सबसे नया वीड दिए रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ओम ब्रहमारपडम ब्रहमाविही ब्रहमाग्न ब्रहम हुतम ब्रहमतिन गंतव्यम ब्रहम कर्म समाधिना ओम ब्रहम साथियों यहां मंत्र है आपको भोजन से पहले ब्रहम जी ने भगवान ने उपर वाले ने आपको जो भी दिया है उसको धन्यवाद करने का यहाँ भोजन एक यग्य होता है आप ब्रह्म ही जो आप भोजन करते हैं वहाभी ब्रह्म है जो आपका डाइजिशन होता है वहाभी ब्रह्म है जिस तरह आपको यग्य होता है तो उसमें जो आप लखडी का इस्तमाल करते हैं वहाभी ब्रह्म है जो अगनी है वहाभी ब्रह जो आप घी डालते हैं वहाँ भी ब्रम है और जिस चम्मत से आप घी डालते हैं वहाँ भी ब्रम है सब कुछ ब्रम्ह में ही लीन हो जाना है इसलिए खाने से पहले हमारे युवा पीडि़ी जो नई पीड़ी है वहाँ मैं चाहता हूँ कि भोजन से पहले इस मंत्र को अवस पाठ करे यहाँ सब कुछ टाकते हैं जो आज साइन्स में एक्स्प्लेंड नहीं है लेकिन कहीं न कहीं यह परसिस्ट करती है बात अच्छी लगी हुआ हमारी साथियों तो आप इस मंत्र को अवस भोजन से पहले पढ़के ही भोजन करिएगा क्योंकि अंग्रेजों की एक कहवत गलत है You are what you eat हिंदुस्तान की जो सही कहवत है वो यह है You are what you digest तो अगर आप भगवान के अराधना करके भोजन करेंगे तो शायद उसका डाइजेशन अच्छा होगा जिस भी आप धर्म के हैं उस धर्म का आप जो है वहाँ मंत्र बोल सकते हैं वहाँ लाइने पढ़ सकते हैं लेकिन उपर वाले को याद खाने से पहले जरूर करें क्योंकि बहुत महिनत से आपके सामने खाना आया है उसकी बड़ी किरपा है जो आपके सामने खाना आया है क्योंकि बड़ी कि अपके सामने खाना आपके सामने खाना आपके सामने खाना आया है क्योंकि अपके सामने खाना आपके सामने खाना आया है